ब्रेक के बावा का स्वागत है सुजानपुर में पेंटिंग का काम कर रहे है मजदूर को अचानक से करंट लगया बिजली की सर्वेस वायर कुछ जग़ पर कटी हुई थी जैसे ही ब्यक्ति सीडियों पर चड़ कर पेंट करने लगा ब्यक्ति को करंट लगया घायल अबस्ता में पीडित को सुजानपुर अस्पता ले जाये गया है और बहाँ पर उसका प्रात्मिक उपचार के बाद उसे मेडिकल कॉलेस हमीर पर रेफर कर दिया गया है यहां पर ब्यक्ति का इलाज चल रहा है सुजानपुर में पेंटिंग का काम कर रहे मजदूर को अचालक करण्ट लग गया बिजली की सरविस बाइर कुछ जगा पर कटी हुई थी जैसे ही बिक्ति स्टीडियों पर चड़ कर पेंट करने लगा बिक्ति को तवी ही करण्ट लग गया गनी मत्यही की बिक्ति स्टीडियों से नहीं गिरा जबकि बिजली का करण्ट लगने से बिक्ति के सिर पर घंबीर गाव बन गये हैं गायल अवस्ता में पीर्ट को सुजानपुर अस्पताल ले जाया गया है यहां प्रास्मिक उपचार के बाल इसे मेडकल कॉल्स हमिरपूर रेफर किया यहां बिक्ति का इलाज चल रहा है जानकारी के अनुसार संतोष कुमार निवासी बलेट मजदूरी का काम कर रहा था बिक्ति सुजानपुर में एक मकान को रंग रोगन कर रहा था इस दोरान मकान की साथ गुजे रही बिजली की सर्विस बाहर से बिक्ति का सीद लग गया सर्विस बाहर कटी होने के कारण बिक्ति को करंट का जोरदार जटका लगा करंट के कारण बिक्ति जुलिस गया तथा सर पे गहरा गाव हो गया गायल अवस्ता में ब्यक्ति को मेडिकल कॉलिस हमिरपुर में बर्ति करवाया गया है यहां उसका उपचार चल रहा है बताया जा रहा है कि ब्यक्ति खत्रे से बाहर है